महाराष्ट्र में जो राष्ट्रपति राजवट की सिफारिश राज्यपाल जी ने की है, इसकी हम घोर निंदा करते हैं। ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया के विरोध में है। और जहां तक बात है माननीय राज्यपाल जी की, उनका जो बर्ताव रहा है गए 18-20 दिन से, उनकी अपेक्षा ये थी कि राज्यपाल की भूमिका ये होनी चाहिए कि सरकार स्थापित हो जाए, न कि राष्ट्रपति राजवट आ जाए। जो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 1997 में जो जजमेंट दिया है, 1997 के जो पिटीशन में जजमेंट दिया है, उसके तहत ये एक लास्ट ऑप्शन हो सकता है। और राज्यपाल की भूमिका भी तय की गई है कि अगर ये करना है तो ये सभी जो ऑप्शंस है, सभी जो विकल्प है, वो सभी विकल्पों का पूरी तरह से निर्वहन हो, उसके बारे में चर्चा हो और उसकी जो जो पॉसिबिलिटीज है उसको तय किया जाए। और जहां तक बात है, इतना भी कहा है कि राज्यपाल के पास आखिरी ये भी ऑप्शन हो सकता है, विकल्प हो सकता है कि वो हाउस को ही पूछे कि हमारे पास अभी कोई लीडर नहीं आ रहा, तो हाउस ये लीडर देने के चेष्टा करे या उसके बारे में प्रयास करे। तो इतना होने के बाद अगर वो किसी भी हद तक सरकार नहीं बनती, तब वो राष्ट्रपति शासन या आर्टिकल 356 का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन जहां तक बात है राज्यपाल की जो बर्ताव रहा है, निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी की कठपुतली की तरह वो अपने आप को इस्तेमाल होने दे रहे हैं, ऐसा प्रतीत होता है। बहुत राज्यों में ऐसी ही मोदी सरकार के आने के बाद हमने देखा है कि उधर के राज्यपालों को भी इसी तरह से दबाव में रखा गया और निर्णय लेने के लिए मजबूर किया गया है। तो जहां तक बात है, महाराष्ट्र में लगभग 15 दिन भारतीय जनता पार्टी को दिए गए, उसके बाद में भी उनको 3 दिन का समय दिया गया कि आप अपनी इच्छा जताएं। उन्होंने 3 दिन का समय लेने के बाद कहा कि हमको नहीं, हम स्थापित नहीं कर सकते सत्ता, तो Shivsena को बुलाया गया, Shivsena को एक ही दिन का समय दिया गया। और उसके बाद में Shivsena के लोग मांग रहे थे कि हमको अधिक वक्त की आवश्यकता है, तो उनको नहीं दिया गया। और दूसरे बाद में राष्ट्रवादी Congress को भी बुलाया गया और उसको आज शाम तक 8:30 बजे तक समय दिया था, लेकिन 8:30 बजे समय की राह भी नहीं देखी इन्होंने और सीधा राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश कर दी। ये बहुत ही गंभीर ऐसा प्रतीत होता है और इसके बारे में हम घोर निंदा इस पूरे रवैये की करते हैं। और ये निश्चित तौर पर ऐसा प्रतीत होता है कि राज्य में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ माहौल था, भारतीय जनता पार्टी के अलावा सभी पार्टियां मिलकर सत्ता स्थापित करने जा रहे थे और सत्ता हो सकती है, स्थापित हो सकती है, ये जब जानकारी आई तो ये राष्ट्रपति राजवट का खेल रचा गया है, जो कि पूरी तरह से लोकतंत्र के खिलाफ है, राज्यपाल जी की भूमिका के खिलाफ है। और इसीलिए हम ये कहना चाहते हैं कि राज्यपाल जी की जो टोपी का कलर है उसी के पूरी तरह से जो साझा इनका रवैया रहा है, इनका बर्ताव रहा है।